दोश तो एक मचली पानी में तैर रही होती है कि तभी एक मचवारा उसे पकड़ कर एक बाबर्ची को दे देता है जब बाबर्ची उसे काटने ही वाला होता है तो वो मचली बहां से धीरे धीरे भाग रही होती है तर बाबर्ची उसे पकड़ लेता है और खौलते हुए पानी में डालने ही वाला होता है कि तब ही वो मचली अपने आपको फुलाक कर बाबर्ची के हाथ से छूट कर एक कमरे की दिवाल पर टकरा कर एक डंडे से टकराती है जिससे उसकी सारी हवा निकल जाती है और भै उड सकती हुई वापस कड़ाई में गर जाती है सायद इसी लिए कहते हैं कि किस्मत का लिखा कोई नहीं बदल सकता है